हेलो my dear friends, आप सभी का हमारे चैनल current study पर स्वागत है। दोस्तों, हम बात करेंगे digital electronics के एक important topic three variable K map की। तो इस वीडियो के माध्यम से k Map के थ्री वेरिएबल के अंतर्गत जितने भी टाइप के क्वेश्चन बनते हैं, मैं आपको सारे क्वेश्चन आपको इंक्लूड करने वाला हूं। तो वीडियो के लास्ट तक बनकर k map थ्री वेरिएबल को बहुत इंपॉर्टेंट इसको सीखिए, क्योंकि आपके पेपर में ज़्यादातर आपका थ्री वेरिएबल के अंतर्गत जो k Map में पूछा जाता है वो थ्री वेरिएबल से ही ज़्यादातर पूछा जाता है। तो चलिए मैं आपको एक क्वेश्चन को इंक्लूड करता हूं, सारी चीज़ों को बताता हूं, वीडियो के लास्ट तक आप बने रहे। चलिए यहां पर मैंने पहला क्वेश्चन जिस प्रकार लिया है, एक आपका इस टाइप से क्वेश्चन दे दिया जाता है, जैसे कि F equal to A B C आपको दिया गया और समेशन ऑफ आपको दिया गया two three four five six seven. इसका मतलब क्या है, चीज़ों को मैं समझाऊंगा। तो आपको पहले यहाँ पर मैं बता दूं कि ये थ्री वेरिएबल है, तो थ्री वेरिएबल का मतलब आपका टू के पावर थ्री, तो टोटल आपके नंबर ऑफ ब्लॉक जो बनते हैं वो एट बनते हैं। तो आपको यहाँ पर थ्री वेरिएबल में टोटल, ये आपने जब पिछला वीडियो आपने देखा होगा तो सारी चीज़ें आपको ये आ रही होगी, और अगर आपको ऑलरेडी पता है तो बेहतर है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, थ्री वेरिएबल है, ए बी सी तीन वेरिएबल है, तो टू के पावर थ्री करते हैं, टोटल आपको नंबर ऑफ ब्लॉक जो बनाना है एट बनाना है। तो जैसे कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं टोटल यहाँ पर जो ब्लॉक बनाया गया है, टोटल यहाँ पर एट ब्लॉक बनाए गए हैं, ठीक है, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर आपको इंपॉर्टेंट यहाँ पर यह हो जाता है कि आपको ए बी सी की जो यहाँ पर ये ए बी सी दिया है, यहाँ पर इसकी वैल्यू को पुट करना है। तो यहाँ पर क्या होता है, इस प्रकार के क्वेश्चन में जब इस प्रकार का आपको क्वेश्चन दिया जाएगा तो इसमें इस, इस ग्राफ में जो आपको फिलअप करना होता है, मतलब इस मैप में आपको फिलअप क्या करना होता है, ये इंपॉर्टेंट है। देखिए ए बी सी आपका यहाँ पर, देखिए धीरे से चीज़ों को समझिएगा, अगर आप जल्दी में हैं तो आप वीडियो बाद में देखें, लेकिन चीज़ों को समझिए, मैं बे-, बेसिक से चीज़ों को लेकर चलूँगा। ए बी सी आपका थ्री वेरिएबल है, ठीक है। तो यहाँ पर ए बी सी जो थ्री वेरिएबल है, इस साइड में जो बी सी है, इधर लिखेंगे बी बार सी बार, इधर लिखेंगे बी बार सी, इधर लिखेंगे बी सी, इधर लिखेंगे बी सी बार, ओके। आप बी, अ, सी बार कहें या सी का कंप्लीमेंट कहें, आपके ऊपर डिपेंड करता है। इधर आपका ए है तो इसको ए का कंप्लीमेंट और ये आपका ए हो गया, ये तो आप इस प्रकार से इसको लिखेंगे, ठीक है। लेकिन मेन इंपॉर्टेंट यहां पर ये होता है, ये आप zero one two three four five six seven, तो यहां तक इस नंबर को जो हमने फिलअप किया, ये इंपॉर्टेंट होता है कि थ्री वेरिएबल के अंतर्गत हमने रूल में भी आपको बताया था कि ये आपका जब इस प्रकार का आपका क्वेश्चन होगा तब आपको ये जो नंबर मैंने यहां पर लिखा ये याद होना चाहिए। ध्यान दीजिए ये नंबर आपका जीरो वन टू थ्री इस प्रकार से नहीं है, यहाँ पर जो आपका स्टार्ट होता है ये आपका जीरो वन, फिर ये टू है, तब ये थ्री है, ये फोर है, ये फाइव है, फिर ये सिक्स है, तब ये आपका सेवन है, ठीक है। तो यहाँ पर नंबर जो आपको यहाँ हमने लिखा है, अब यहाँ पर जो ये आपको दिया गया है वहां पर आपको वन पुट करना है। तो यहाँ पर आपको स्टार्ट जो होता है वो two three four five six सेवन तक फिलअप करना है, अर्थात सेवन तक आप भर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको जो दिया गया है, एक मिनट, यहाँ पर आपको कहाँ कहाँ फिलअप करना है दोस्त, आप टू पर फिलअप कर सकते हैं, तो टू नंबर आपका ये है, तो टू में हमने वन फिलअप कर दिया। उसके बाद आप थ्री में कर सकते हैं, तो थ्री ये है, तो उसमें हमने वन फिलअप कर दिया। फिर आपका फोर है, तो फोर में आप वन फिलअप कर सकते हैं, फाइव में भी भर सकते हैं, तो फाइव में हमने कर दिया, सिक्स में सिक्स में वन कर दिया, सेवन में सेवन में कर दिया। जीरो और वन में आप वन को नहीं फिलअप करेंगे, क्योंकि क्वेश्चन देने का मतलब यही मेन पॉइंट होता है इस टाइप के क्वेश्चन में। k map थ्री वेरिएबल में मेन पॉइंट यही होता है कि आपको वहां पर जो नंबर दिया गया है उसी वैल्यू पर आपको वन रखना है। तो आप देखेंगे two three four five seven जो दिया गया है उसी की वैल्यू पर हमने यहां पर वन को पुट किया है। ओके, इस वन को पुटअप करने के बाद आपको इस k Map का पेयर बनाना होता है। तो इंपॉर्टेंट ये हो जाता है कि पेयर हम किस प्रकार से बनाएं। तो हमने सबसे पहले आपको मेन पॉइंट यही बताया था इसमें कि जब आप पेयर बनाएंगे तो सबसे जो आपका लार्ज, जितना संभव हो सके, जितना पॉसिबल हो सके उतना आप लार्ज पेयर बनाएंगे। तो आपको ये दिख रहा है एक, ये अगर आप पेयर बनाएंगे तो इस ग्राफ के या मतलब इस मैप के अंतर्गत सबसे लार्ज होगा। देखिए ये आपका यहाँ पर ये एक आपका पेयर बन सकता है। ओके, उसके जस्ट बाद आप इसका एक पेयर बना सकते हैं। देखिए मैंने आपको ये भी बताया था, आप कुछ स्टूडेंट ऐसा सोचेंगे कि एक पेयर ये बन गया, अब इस पेयर को इसको बनाएंगे, इसमें पूरा नहीं लेंगे। तो मैंने आपको बताया था दोस्त, आप इसके ऊपर ओवरलैप कर सकते हैं, अर्थात जैसे कि आपने इसको पूरा लिया तो इसके ऊपर भी आप इस वन वन को ले सकते हैं, अर्थात ओवरलैप कर सकते हैं। बस एक ही पॉइंट था कि आप डायगोनल अर्थात तिरछा आप इस प्रकार से नहीं बना सकते हैं और आप सारी चीजें कर सकते हैं। लेकिन सबसे पहला पॉइंट आपका ये होता है जितना लार्ज हो सके उसको पहले आप पेयर बनाएं, उसके जस्ट बाद आप इस पेयर को बनाएंगे। ठीक है, तो दोनों ये पेयर बन चुके हैं। जब ये दोनों पेयर आप बन जाते हैं तो उसके जस्ट बाद, अब ऐसा नहीं है कि आप ये एक छोटा पेयर बनाएंगे, एक छोटा पेयर आप ये बनाएंगे, एक ये बनाएंगे, तो आपका वो रॉन्ग होगा और आपका जो सिंप्लीफिकेशन होगा वो गलत हो जाएगा। तो सबसे पहला रूल ये है कि सबसे बड़ा इसको बनाते हैं और ये भी आपका सबसे बड़ा है, एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप कर सकते हैं। जब ये बन जाता है तो आपका होता है पॉइंट यहां पर इसको सिंप्लीफिकेशन में इसको लिखना। तो देखिए जब आपका पेयर बन चुका तो हम इसे मान लीजिए ये आपका पेयर वन है, ओके, और ये वाला जो बना हुआ है ये आपका पेयर, ये आपका पेयर टू है। तो अगर हम पेयर वन को ध्यान से अगर हम देखते हैं, पेयर वन को देखिए, तो अगर आप इस साइड से देखेंगे, इस साइड से देखेंगे, देखिए जो ये वैल्यू लिखी हुई है ए बार लिखा हुआ है इसके सामने है, जो ए है ये इसके सामने है, ठीक है, B C bar, B bar C bar ये सामने है, इसके सामने ये, इसके सामने, सब सटीक उसके सामने लिखा हुआ है। तो आप ध्यान दीजिए जब हम इस पेयर को उठाते हैं तो इधर से तो आपको ए मिल जा रहा है, इस साइड से तो ए मिल रहा है, लेकिन आप ऊपर से देखेंगे तो क्या एक दूसरे में ये टोटल पेयर जो बन रहा है इसमें क्या सभी में कॉमन इसमें बन रहा है? तो आप देखेंगे तो किसी में कोई कॉमन नहीं। क्या सब में कोई ऐसी वैल्यू है जो सब में कॉमन हो? नहीं है कॉमन। तो आपको यहाँ पर इस साइड से देखने पर ओनली ए मिल रहा है और ऊपर से इस पेयर को देखने पर इस साइड से आपको कोई भी वैल्यू कॉमन इसमें नहीं मिल रहा है, इसलिए ऊपर की कोई वैल्यू नहीं होगी। तो यहाँ पर सबसे पहले इस पेयर का आपको जो वैल्यू मिला वो ए मिला। क्या मिला? सिंगल ए मिला आपको, ठीक है। इसके जस्ट बाद आप पेयर ये जो आपने टू बनाया इसको आप देखेंगे तो पेयर टू जब आप देखते हैं तो पेयर टू देखेंगे तो आपका इस साइड से देखने पर इस पूरे पेयर को इस साइड से इस पूरे पेयर को देखने पर क्या ए बार और आपके ए में क्या कुछ कॉमन है? बिल्कुल नहीं दोस्त, ए बार ए में क्या कोई कॉमन है? नहीं है। मतलब कॉमन का मतलब ये समझिए, जैसे यहाँ पर ए बार लिखा हुआ तो यहाँ पर बी लिखा होता और यहाँ पर ए बी, मतलब ए बार बी और ए बी लिखा होता, तो इसमें क्या कॉमन है? इसमें बी कॉमन हो गया, तो आपका बी आप लिख सकते थे। लेकिन यहाँ पर ए बार है और यहाँ पर बी है, तो आप यहाँ पर कुछ नहीं लिख सकते, कॉमन नहीं है। ऊपर से आप ध्यान से देखेंगे इस पेयर में इस साइड तो कुछ कॉमन आपको नहीं मिला, लेकिन ऊपर देखेंगे तो इसमें आपका बी सी और बी सी बार में आपका बी कॉमन हो रहा है। आप ध्यान दीजिए बी सी है और बी सी बार है, इसमें आपका बी कॉमन हो रहा है, वही आपका क्या होगा, आंसर होगा। तो हमने यहां पर लिखा ए, इस पेयर का हमने लिखा ए और ऊपर कोई कॉमन नहीं, इसलिए ओनली ए आपको मिलेगा। उसके बाद जब सेकंड पेयर का लिखते हैं तो उसके जस्ट प्लस आप प्लस लगाते हैं, ध्यान दीजिए सेकंड पेयर का जब लिखते हैं तो उसके पहले प्लस लगाते हैं, फिर आपको ये जो सेकंड पेयर आपने इसको देखा है तो इसमें आपको इस साइड से कोई वैल्यू नहीं मिला, इस साइड से आपको इसमें बी कॉमन मिला तो यहां से बी प्राप्त हुआ, तो सेकंड पेयर का बी प्राप्त हुआ और फर्स्ट पेयर में आपको सिंप्लीफिकेशन ए, तो इस प्रकार से इसका आंसर हुआ A plus B. F dash इसलिए लिख दिया गया दोस्त, इसमें हमने इसको एफ इक्वल टू हमने लिया था, आप कुछ भी मान सकते हैं, एफ इक्वल टू हमने फंक्शन को एज अ माना था और यहां पर जब हमने सिंप्लीफिकेशन लिया तो इसको एफ, एफ डैश लिख दिया, ठीक है, एफ डैश इक्वल टू आपने क्या लिख दिया, ए प्लस बी। तो आपका इसका आंसर कितना आया, ए प्लस बी इसका आंसर आया। सिंप्लीफिकेशन या मिनिमाइज्ड आप कह सकते हैं, मिनिमाइज्ड एक्सप्रेशन जो आपका आया वो ए प्लस बी आया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, इसलिए वीडियो के लास्ट तक आप बने रहिएगा। आपसे एक यही रिक्वेस्ट है जिससे ये मैंने जितने भी यहाँ पर क्वेश्चन को लिया मैं आपको समझा पाऊं और मैं एक एक क्वेश्चन को आपको डीपली से समझाने की कोशिश कर रहा हूं। क्वेश्चन नंबर टू आपके स्क्रीन पर दोस्त दिया गया है, F equal to X Y. देखिए अब आपका ये मतलब वो आपका दूसरे टाइप का क्वेश्चन था, ये आपका कह सकते हैं सेकंड टाइप का ये क्वेश्चन हुआ। इसमें देखिए आपको एफ इक्वल टू इस प्रकार से क्वेश्चन दिया जाएगा, इसमें आपको कहीं पर ये कुछ ऐसा नहीं रहेगा, आपको चीजों को बनाना होगा। तो देखिए अगर आपको F equal to X Y plus X bar Y bar Z bar plus X bar Y Z bar दिया है तो उस कंडीशन में आपका क्या होता है, उस कंडीशन में आप सिंपल सा आपको ये तो पता है कि एक्स वाई जेड इसमें दिया है तो मतलब ये थ्री वेरिएबल हो गया।
ये थ्री वेरिएबल हो गया, एक्स वाई जेड है, मतलब तीन वेरिएबल हो गए। तो ये चीज आपको पता चल गया कि नंबर आप जो ब्लॉक यहाँ बनाएंगे कोष्टक की संख्या कितनी होगी, टोटल एट होगी। तो आपको यहाँ पर सिंपल सा आपको आठ ब्लॉक बना देना है। उसके जस्ट बाद आप इधर एक्स जेड या वाई जेड आप इस प्रकार से, देखिए क्वेश्चन में आपको इस प्रकार से दे भी सकता है या फिर आप इसको सिंपल सा आप बना लीजिए, ठीक है, एक्स वाई जेड। हो सकता है क्वेश्चन में आपको इतना ही दिया जाए और इसका सिंप्लीफिकेशन की बात कही जाए। तो सिंपल सा आप इधर एक्स और इधर वाई जेड आप लिखते हैं, ऊपर भी लिख सकते हैं, नीचे भी कोई दिक्कत नहीं है। तो यहां पर जब आप इसको लिख लेते हैं तो यहां पर इस साइड में आप इसको एक्स बार लिखते हैं, इस तरह आप एक्स लिखते हैं। ये एक्स बार है, उधर आपका एक्स है, इधर आपका दोस्त वाई बार जेड बार है, इधर आपका वाई बार जेड, ये आपका वाई जेड और ये वाई जेड बार है। ओके, इतना आपने लिख दिया। मेन पॉइंट ये होता है यहाँ पर, ये जो आपको दिया गया है इसमें वन कैसे ये फिलअप किया है इसको समझिए, एक एक पॉइंट को देखना है। अब पहले आप एक्स वाई को देखिए, एक्स वाई अगर आप ध्यान से देखेंगे, एक्स आपका कहाँ है, यहाँ जहां आपका है वहां पर आप अपनी नज़र को दौड़ाएं। एक्स वाई आपको दिया है तो एक्स आपका यहां पर है और एक्स के बाद आप ऐसे चलते जाइए, ऊपर देखिए वाई क्या कहीं पर आपको मिल रहा है, यहाँ पर वाई बार जेड बार है, यहाँ पर वाई आपको नहीं मिला। चूंकि देखिए आपका वाई जेड है तो हम वाई, पहले आपका एक्स वाई है तो हम पहले एक्स को पकड़ लेंगे, एक्स आप पकड़ लिए हैं, अब इस साइड आप चलेंगे, ऊपर से आप देखते चलिए क्या एक्स के साथ हमें वाई चाहिए, तो क्या वाई ऊपर से मिल रहा है, तो इसमें वाई बार जेड बार है, नहीं मिला। इधर आप देखेंगे वाई बार जेड बार है, इस साइड भी नहीं मिला। इधर आपका वाई जेड है तो मतलब इसमें क्या है, वाई है, और यहाँ पर भी वाई जेड बार है, तो यहाँ पर भी आपको इस लाइन में भी आपको वाई मिल गया, इस लाइन में भी वाई मिल गया, यहाँ पर आपको एक्स मिल गया, मतलब यहाँ पर आपको इस पॉइंट पर, इस पॉइंट पर आपको एक्स वाई मिल रहा है और इस पॉइंट पर भी आपको एक्स वाई मिल रहा है। तो जहां पर एक्स वाई मिल रहा है, देखिए जेड और जेड बार को भी भूल जाइए, बात इतनी सी है, आप एक्स इधर से ले चल रहे हैं और वाई भी आपको साथ में चाहिए, तो ऊपर से आपको वाई चाहिए, तो यहाँ पर भी वाई है, यहाँ पर भी वाई है, तो यहाँ पर एक्स वाई मिलने के कारण यहाँ पर वन वन आप पुट करेंगे। तो पहला पॉइंट आपका एक्स वाई फिक्स हो गया। इसके जस्ट बाद दोस्त आप करेंगे X bar Y bar Z bar की वैल्यू पुटअप करना है, तो ध्यान दीजिए आपको इसकी वैल्यू पुटअप करने के लिए यहां से आप देखिए एक्स बार लेना है तो एक्स बार पर रुकिए, ये एक्स बार है। अब इधर आप ऐसे ही चलते जाइए, ठीक है। तो एक्स बार पर हमने लिया और ऊपर से आपको देखना है X bar Y bar Z bar चाहिए, तो पहले आप देखिए क्या यहाँ पर वाई बार जेड बार है, हाँ यहाँ वाई बार जेड बार है और ये जो वैल्यू दी है ये आपका जेड बार है, ठीक, मतलब ये आपका एक्स बार हो गया, ऊपर से आपको वाई बार जेड बार मिल गया, तो दोनों यहां पर इंक्लूड हुए, तो यहां पर आप वन रख सकते हैं। ओके, तो यहां पर आप वन रखेंगे, ये वाली वैल्यू हम देख रहे हैं। और आगे आप देख लीजिए का कहीं पर और भी आपको मिल रहा है? तो इधर देखेंगे वाई बार जेड ही मिल रहा है, यहाँ पर वाई जेड मिल रहा है, यहाँ वाई जेड बार मिल रहा है। मतलब यहाँ पर ओनली आपको ये जो वैल्यू है, यहाँ पर यही एक वैल्यू मिली है जो x bar y z bar हो, वह यहीं पर मिली, इसलिए केवल आप यहाँ पर वन रखेंगे। उसके बाद नेक्स्ट आपका है दोस्त x bar y z bar. तो फिर से आप जेड एक्स बार को पकड़िए और इस साइड आप बढ़ते चलिए। तो जब आप एक्स बार को पकड़ते हैं और आपको एक्स वाई जेड बार चाहिए तो आप देखिए ऊपर क्या वाई जेड बार कहीं पर है, तो यहाँ पर वाई जेड बार नहीं है, ये वाई जेड बार नहीं, ये वाई बार जेड है, ये आपका वाई जेड है, ये आपका वाई जेड बार है। ओके, एक्स बार और ये आपका वाई जेड बार, तो यहाँ पर आपके दोनों पॉइंट मिल रहे हैं। तो इस प्रकार से आपका क्या हुआ, यहाँ पर आप वन रखेंगे। कुल मिलाकर चीजों को मिलाना है, एक दो क्वेश्चन कीजिए, आसानी से चीजें समझ में आएंगी। तो आपको ये पॉइंट क्लियर हुआ कि आपने इस इन सभी वैल्यू को कैसे वन पुट करना है। जब आप यहां पर ये सभी वैल्यू वन आ जाते हैं, अब आपको नंबर ऑफ पेयर बनाना है। तो देखिए ये सिंपल सा एक पेयर तो ये बन जाएगा आपका, एक पेयर आपका ये बन जाएगा। हमने आपको जो रूल वाला फार्मूला सिक्स रूल आपको हमने बताए थे k Map के, अगर आपने उन वीडियो को नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, लिंक पर क्लिक करके आप उन वीडियो को देखिए, बहुत ही आसानी से चीजें आपको सॉल्व करने आ जाएंगी। चलिए यहां पर आपको एक पेयर आपने इसको बना दिया, वन वन का एक पेयर आपने बना दिया। अब यहां पर एक वन इस साइड बचा हुआ है, एक इस साइड बचा हुआ है। तो हमने उस रूल में यह भी बताया था कि आप किसी k Map में जब बहुत ही लेफ्ट या बहुत ही राइट साइड में रहता है और सामने सामने है तो उस कंडीशन में आप वन वन का आप पेयर बना सकते हैं। तो एक साइड में हमने इसको ले लिया, एक साइड में इसको ले लिया, तो ये आपका क्या बन गया, एक पेयर बन गया। ओके, एक पेयर आपका यहां से बन गया, एक पेयर यहां से आपका ये बन गया। अगर आपका दोस्त इस प्रकार से ये वन वैल्यू होती, मान लीजिए यहाँ पर वन ना होता और यहाँ पर वन होता, तो इस प्रकार से इसको इसको आप पेयर बना सकते थे। मतलब अप और डाउन आप पेयर बना सकते हैं, लेफ्ट और राइट पेयर बना सकते हैं, बट आपके सामने होने चाहिए और इस प्रकार से होने चाहिए। जैसे कि यहाँ पर आपको दिख रहा है ये आपके एक पेयर हुए। सिंगल का पेयर भी बनता है, हमने बताया था टू के पावर जीरो है, टू के पावर वन है, टू के पावर टू है, तो इस प्रकार पेयर बनता है। टू के पावर जीरो मतलब वन का पेयर, टू के पावर वन का मतलब टू का पेयर, टू के पावर फोर मतलब कितना होगा फोर। तो वन टू फोर इस प्रकार से आप पेयर बना सकते हैं। तो यहां पर टू का पेयर बनाया गया, यहां वन वन को मिलाकर एक पेयर बना दिया गया। तो इस प्रकार से आपने इसको पेयर बना लिया। अब इसी का सिंप्लीफिकेशन आप लिख लीजिए। देखिए अब इसका मिनिमाइज्ड एक्सप्रेशन हम क्या लिखते हैं, सिंप्लीफाई सिंप्लीफिकेशन का है या मिनिमाइज्ड का है, बातें एक ही है, आप जो समझे उसको आप लिख सकते हैं। ठीक है, तो देखिए कैसे इसको चीजों को लिखना है। अब अगर हम वन को देखते हैं, वन को अगर हम देखते हैं तो वन को आप देखेंगे तो यहां पर अगर हम नहीं, हम पहले किसको देखेंगे दोस्त, हम देखेंगे किसको, हम पेयर को देखेंगे। तो ये मान लीजिए ये आपका पेयर है, एक पेयर ये आपका बना। तो इस पेयर को अगर आप देखेंगे तो इस साइड से आप देखिए तो इधर से एक्स आपको कॉमन मिल रहा है। मेरे दोस्त आप इधर से देखेंगे तो क्या दोनों वन वन एक इसमें आ रहे हैं? बिल्कुल दोनों एक ही सामने में वन वन आ रहे हैं, तो एक्स यहां से आपको मिल गया। अब इसी के जस्ट ऊपर आप देख लीजिए, क्या ऊपर इन दोनों की वैल्यू में आपको कोई कॉमन मिल रहा है?
इसके जो सामने है ये दोनों, क्या इसमें कुछ कॉमन है? बिल्कुल, इसमें कॉमन क्या है? वाई, वाई जेड है, इसमें वाई जेड बार है, तो इसमें कॉमन क्या है? वाई। और इधर से आपको एक्स मिल गया तो एक्स इंटू वाई आपको इससे मिल गया। क्या मिल गया? एक्स इंटू वाई, अर्थात इस पेयर से आपको एक्स और ऊपर से जो कॉमन मिला वाई, तो एक्स वाई आपको मिल गया। ये आपका पेयर नंबर वन इसको कह सकते हैं। और इन दोनों को मिलाकर जो आपका पेयर बना है, अब इससे देखिए आपका क्या कॉमन बन रहा है, ध्यान से देखिएगा। इसमें अगर आप इस दोनों पेयर में आप ऊपर देखें, ध्यान दीजिए, इस दोनों पेयर में अगर ऊपर देखेंगे तो क्या कोई कॉमन बन रहा है? बिल्कुल आपका कॉमन बन रहा है, इसमें दोनों में कॉमन है जेड बार। मैं और थोड़ा सा आपको जूम करके क्लियर दिखाता हूं। देखिए इसमें Y bar, Y bar Z bar है, इसमें वाई जेड बार है, इनमें दोनों में आप देखेंगे ध्यान से तो इसमें आपका जो कॉमन बन रहा है वो जेड बार कॉमन है, ठीक है, जेड बार, और सामने से तो ऑलरेडी आपको पता है एक्स बार, चूंकि दोनों एक ही लाइन में है तो यहां से एक्स बार आपको मिल गया। और इधर दोनों में आप देखेंगे तो इसमें आपको क्या मिला, इसमें वाई बार जेड बार है, इसमें वाई जेड बार है, तो कॉमन आपका जेड बार हुआ, तो इधर से आपको मिला एक्स बार, एक्स बार, और इस कॉमन से मिला आपको क्या मिला, जेड बार, तो यहां से मिल गया आपका एक्स बार जेड बार, ठीक है। तो यहां पर आपको क्या लिखेंगे, plus X bar Z bar. तो इस वैल्यू से आपको इस पेयर से मिला एक्स वाई, और इन दोनों पेयर से आपको, इन दोनों पेयर को मिलाकर जो पेयर आपका बना है वो X bar plus Z bar बना। एक्स बार मतलब plus X bar Z bar मिला। यह मिनिमाइज्ड एक्सप्रेशन आपका एफ डैश इसको हमने लिख दिया। आशा करते हैं ये चीजें आप समझ रहे होंगे, थोड़ा और आप समझने की कोशिश करिए। अभी हम क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री आपकी स्क्रीन पर इस प्रकार से दिया गया है। मैंने यहाँ पर डायरेक्टली चीज़ों को लिख दिया है और बस इसको समझाने के लिए मैंने इसको चीज़ों को डायरेक्ट यहाँ पर किया। देखिए यहाँ पर क्या है, ये भी आपका three variable A B C इस प्रकार से लिखा है। यहाँ पर आप देखेंगे नंबरिंग जिस प्रकार से इसका लिखा जाता है, यहाँ से आपको लिखा गया है, ठीक है। तो इसमें A bar B bar A bar B A B B C bar इस प्रकार से यहाँ लिखा गया है, और सी की साइड में सी बार और सी हमने लिखा है। जिस प्रकार से अभी एक्स का था तो वहाँ पर एक्स बार लिखा गया तो एक्स लिखा गया था, उसी प्रकार इस साइड में सी है इसलिए हमने सी बार और सी को लिखा है। अब आपके क्वेश्चन में मान लीजिए आपके क्वेश्चन में कुछ भी यहाँ पर दिया गया था, एक्सप्रेशन जो दिया गया था उसका हमको सिंप्लीफाई करना है, तो उसमें ऑलरेडी यहाँ पर मैंने लिख दिया है। तो यहाँ पर वन लिखा हुआ, यहाँ पर वन है, यहाँ पर वन है, यहाँ यहाँ पर आप देख रहे हैं वन है, और ये जीरो है, ये जीरो है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको पेयर बनाना सीखना है, कैसे इसका पेयर बनाएंगे समझिए। यहां पर आपको वन वन ये से पुट है आपको पेयर। हमने क्या बताया, सबसे पहला पॉइंट आपको है कि इसमें क्या ध्यान देना है, आपको सबसे लॉन्ग पेयर बनाना है, जितना पॉसिबल हो सके उतना आप बड़ा पेयर बनाएं। तो यहां पर ध्यान दीजिए, अगर इसको आप देखते हैं, सबसे पहले आप देखिए ये वन वन वन, इन चारों को मिलाकर आप एक सबसे बड़ा पेयर इसका बना सकते हैं। मैंने क्या कहा, जितना बड़ा हो सके उतना बड़ा पेयर, पेयर आपको बनाना, पॉसिबल पॉसिबिलिटी जितनी बड़ी हो, ठीक है।
तो हमने दोस्त एक पेयर ये बना दिया, उसके जस्ट बाद आपका इस साइड में एक वन बच रहा है और एक साइड में इस साइड में एक वन बच रहा है, ठीक है। ये तो आपका एक पेयर बन चुका है, लेकिन आप बताइए यहाँ पर एक वन बच रहा है, यहाँ पर एक वन बच रहा है, तो इसलिए यहाँ से इसको हम एक पेयर बना देंगे और एक साइड से इसका हम पेयर। तो इस प्रकार से आपके नंबर आप कितने पेयर बन चुके हैं, यहाँ आप थ्री पेयर बन चुके हैं। एक इस साइड से आपका एक पेयर बन गया, एक इस साइड से आपका एक पेयर बन गया और टोटल एक पेयर ये बन गया। तो आप इस ये देखिए कि आपको हमने बताया कि ओवरलैप आप आसानी से कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं। मतलब आपने ये जो बनाया है इसके ऊपर आप इसको भी बना सकते हैं और इससे इसको भी ले सकते हैं, तो आप इसके ऊपर ओवरलैप अर्थात उसके ऊपर अध्यारोपित कर सकते हैं, ठीक है। ये चीज आप समझ लीजिए। चलिए यहाँ पर आपका नंबर ऑफ पेयर ये बन चुका है। अब इसका आपको सिंप्लीफिकेशन लिखना है, तो एक एक पेयर को आप देखेंगे और चीज़ों को लिखेंगे। तो ध्यान दीजिए, जैसे हम यहाँ पर कोई एक पेयर को लिखते हैं तो नंबर ऑफ पेयर की ध्यान दीजिए, तो आपका सबसे बड़ा पेयर आप देख लीजिए, पहले ये है, इसी को देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखेंगे तो इसमें क्या इस साइड से देखेंगे तो क्या इस साइड में आपका इन दोनों सी और सी बार में आपका क्या कोई कॉमन है? कोई कॉमन नहीं, तो इसकी इधर से कोई वैल्यू इसकी नहीं लिखी जाएगी। इसके जस्ट आप ऊपर देखेंगे तो क्या ए बी और ए बी बार में कोई कॉमन है? तो हाँ, इसमें आपका कॉमन है बी। तो यहां से आपका जो फर्स्ट इसको पेयर आप मान सकते हैं, इस पेयर में जो आपको वैल्यू मिली इससे आपको कितनी मिली, इसकी वैल्यू आपको बी मिली। इस साइड से आपको कुछ नहीं मिला क्योंकि इसमें दोनों में कोई कॉमन नहीं है। ओके, तो यहां से आपको मिल गया इस पेयर में, इस पेयर में आपको बी वैल्यू मिल गई, तो आप इसको लिख लीजिए बी, ठीक है। तो हमने यहां पर देखिए इसको हमने बी लिखा है, कोई भी आगे पीछे आप कर सकते हो, उसको सिंपली आप लिख सकते हैं। तो हमने पहले इसी पेयर को आपको बता दिया, तो यहां पर हमने बी लिख लिया, ठीक है। अब देखिए उसके जस्ट बाद आप इस पेयर को ले लेते हैं। अगर इस पेयर को लेंगे तो आप इस साइड से देखेंगे तो इस साइड में आप देखेंगे तो यहां पर सी बार है और दोनों में सी बार आपका इसमें आ रहा है, तो सी बार आपको मिल गया। और फिर दोनों में देखिए क्या इसमें इसमें कुछ कॉमन है, तो यहां पर आप देखेंगे इसमें ए बार बी बार है और इसमें ए बार बी है, तो इसमें दोनों में कॉमन ए बार है, क्या है ए बार, और इधर से आपको जो मिला है वो सी बार, तो आपको मिल गया ए बार सी बार। तो आप देखेंगे यहां पर हमने क्या लिखा, ए बार सी बार। तो आपको ये जो आपने इसको आप सॉल्व करेंगे तो आपको ए बार सी बार मिला। एक बार इस साइड से देखना है, एक बार रो एक बार कॉलम। तो रो देखा तो आपने इस साइड से देखा तो आपको सी बार दोनों में कॉमन दिख रहा है, लेकिन इसमें आप इसको देखेंगे तो इसमें और इसमें आपको देखना है, तो इसमें आपको जो कॉमन मिलेगा आप ध्यान से देख सकते हैं, इसमें जो कॉमन मिलेगा वो आपको ए का ए बार आपको कॉमन मिलेगा, तो ए बार सी बार इसका आपका आया। इसके जस्ट बाद आप इस लास्ट वाला जो आपका ये पेयर है इसको देखेंगे तो इसमें क्या कॉमन बन रहा है, इसको आप ध्यान से देखेंगे तो इस साइड से आप देखेंगे तो यहां पर जो बन रहा है वो सी पहले आपका हो गया, ये दोनों में आपका सी आ रहा है तो इसको आप लिखेंगे, ये दोनों में क्या ये वन वन जो आपके हैं इसमें सी आ रहा है इस पेयर में, और ऊपर देखेंगे ये ए बी है और ये ए बी बार है, इसमें क्या कॉमन है, इसमें आपका बी कॉमन है, क्या कॉमन है बी, और इधर से आपको सी मिल गया। इस प्रकार से आपका इसका जो थर्ड पेयर था उसका आपका बी सी आ गया, ठीक है। तो इस साइड से आपको सी मिला और यहां पर दोनों में कॉमन था तो आपको बी मिल गया और बी सी आपका इसका कंप्लीट हुआ। तो इस प्रकार से आप यहां पर देख पाएंगे।
एक मिनट दोस्त, बी सी नहीं, यहाँ पर एक मिनट, यहाँ पर दोस्तों माफ़ी चाहूँगा, यहाँ पर मिस्टेक लिख गया है, यहाँ पर गलती लिखा है। आप भी समझ सकते हैं कि ये हमने ए बी से लिया है तो यहाँ पर सारी चीज़ें ए बी की ही रहेंगी और गलती से यहाँ पर बी सी बार लिख गया है। इसको आप थोड़ा सही करिए, इसमें आपका क्या होगा, यहाँ पर आपका ए बी बार होगा। तो जब यहाँ पर ए बी होगा तो आप ए बी और ए बी बार के बीच क्या कॉमन पाएंगे, ए बी और ए बी बार के बीच आप कॉमन ए पाएंगे और इस साइड से इस पेयर में आपका इस साइड से इसमें सी पाएंगे, तो आपको इसमें और इस साइड से आपका मतलब इस पेयर में आपको ए सी मिलेगा। तो गलती हो गई थी, उसको आप छोड़िए, उसको आप ध्यान दीजिएगा और मतलब इसको आप सही कर लीजिए। यहाँ पर आपको ए बी बार लिख लीजिए, ये चीज़ तो आप जानते ही है कैसे इसको लिखा जाता है। तो इस पेयर के लिए, इस पेयर के लिए आपको जो मिला है इन दोनों से और इस साइड से आपको ए सी मिला। क्या मिला, ए सी, ठीक है। तो इस प्रकार इसका जो आंसर आया वो आपको A bar C bar plus A C plus B bar plus B इसका कंप्लीट आंसर आया। नेक्स्ट क्वेश्चन और भी है, इसको आप देखते चलिए, वीडियो थोड़ा लंबा है लेकिन मैं सारे क्वेश्चन को इसी वीडियो में इंक्लूड करने वाला हूं। अब आप लास्ट तक बने रहे तो अच्छी बात है, नहीं आप वीडियो पूरा देख सकते हैं जैसे आपकी इच्छा हो। तो क्वेश्चन नंबर आपको हमने फोर लिया है, यहाँ पर एफ इक्वल टू आपको दिया है X bar plus Y bar plus Y Z plus X bar Y Z bar. Okay, इस क्वेश्चन में आपसे इस प्रकार का आपको दिया गया, इसमें आपको क्या करना है, वही k Map बनाना है और चीज़ों को पुटअप करना है। तो हमने सिंपल सा थ्री वेरिएबल का है, चूंकि आपको सिंपल सा एक्स वाई जेड इसमें दिख रहा है तो आप सिंपल सा यहाँ से समझ जाएंगे कि ये आपका क्या है, थ्री वेरिएबल का है। तो नंबर आप ब्लॉक आप कितने बनाएंगे, एट आप ब्लॉक बना देंगे तुरंत। आप कितने नंबर आप एट ब्लॉक आप बना देंगे, ठीक है। फिर उसके बाद आपको इसमें नंबरिंग करने की जीरो वन टू थ्री फोर इस प्रकार से करने की कोई जरूरत नहीं, मतलब जो अभी zero one two three four five six seven ऐसे करते थे, इसमें आपको करने की जरूरत नहीं है। वो जब आपको क्वेश्चन इस प्रकार से दिया जाएगा F equal to summation of zero one two three four इस प्रकार से क्वेश्चन जब दिया जाएगा, जैसे हमने पहला क्वेश्चन बताया, तब उस कंडीशन में चीजों को आपको लिखना होगा। लेकिन जब आपका इस प्रकार से क्वेश्चन दिया जाएगा तब आपको जो ऊपर आपको ये दिख रहे हैं इन्हीं सभी वैल्यू को आपको एक्स बार वाई या Y bar Z bar Y bar Z Y Z Y Z bar इन्हीं को आपको पुट करना है, ठीक है। तो इस कंडीशन में आप यहां पर ये देखेंगे, सबसे पहले ये क्वेश्चन आपको दिया गया तो उसमें हम देख लेते हैं यहां पर आपको क्या लिखना है। देखिए ये चीज तो आप समझ रहे हैं ना दोस्त कि यहां पर थ्री वेरिएबल है, तो आपका फोर्थ नंबर क्वेश्चन पे हूं, तो अब तो ये तो आप समझ गए होंगे कैसे मैं लिख रहा हूं, ठीक है। तो इधर आपका एक्स होता है, इधर आपका वाई जेड होता है, ठीक है। थ्री वेरिएबल है, आप ऊपर नीचे लिख सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत आपको नहीं होगी, ठीक है। तो एक्स वाई जेड हमने लिखा, तो इस साइड आप वाई जेड का लिखते हैं, ठीक है, वाई जेड का लिखते हैं, और इस साइड आप एक्स का लिखते हैं। तो ये आपका क्या है, ये एक्स बार है और नीचे आपका एक्स है, ये आपका इस प्रकार से इन सभी की वैल्यू है। चलिए यहां पर मेन पॉइंट ये है कि आप, आप देखेंगे X bar Y bar, X bar Y bar, तो एक्स बार आपका ये है, आपको कहां से देखना है, एक्स बार से आप देखिए, ये क्या है आपका, ये आपका एक्स बार है और ये आपका वाई बार है। तो आप जब एक्स की तरफ से ऐसे चलेंगे तो ऊपर से देखते आप चलिए कि क्या हमें वाई बार मिल रहा है। तो आप यहाँ से एक्स बार आप लेकर चले और ऊपर से देखेंगे तो आपको तुरंत पहले पर ही वाई बार मिल गया। वाई बार जेड बार है लेकिन हमें वाई बार तो इसमें मिल रहा है, तो बस यहाँ पर आपको वन पुट कर देना है। फिर थोड़ा सा आप आगे बढ़िए, क्या आपको इसमें भी वाई बार मिल रहा है? बिल्कुल इसमें भी वाई बार मिल रहा है। तो एक्स बार वाई बार एक वहां, यहां पर भी एक वन रखेंगे। फिर और आगे बढ़ेंगे तो यहाँ वाई और जेड है, तो यहाँ पर आपको वाई बार नहीं मिला, तो आप यहाँ पर क्या इस ये जो है यहाँ पर वन नहीं पुट करेंगे, ये जो वन रखा गया है ये आगे के जो आपको वैल्यू ये सब दी गई उसका रखा गया है, ठीक है। तो बस इसके बाद आप इसको वन अभी मैं रखता हूँ, वहां पर कैसे वन आए उसको मैं, मैं समझाता हूँ। तो आगे और थोड़ा आप बढ़ेंगे तो यहाँ पर भी वाई बार आपका नहीं है, एक्स बार तो है लेकिन वाई बार नहीं है, तो इतना ही आपको यहाँ पर रुक जाना है। मतलब ऊपर आप देख लेंगे यहाँ पर वाई बार है, ये वाई बार है, ये एक्स बार है, तो एक्स बार वाई बार यहाँ पर, यहाँ पर वन वन पुट हो जाएगा, इसमें का यहाँ तक ही कंप्लीट होगा। उसके बाद आप प्लस में वाई जेड है तो वाई जेड देखिए ये आपका क्या है वाई जेड, तो यहां पर कहां कहां पुट करेंगे ध्यान दीजिए, वाई और जेड कहां है, ये है वाई और जेड, तो इसके सामने आपका यहां पर तुरंत पुट कर देंगे वाई जेड, मतलब यहां पर आपका वन पुट हो जाएगा और यहां पर आपका वन पुट हो जाएगा। वाई जेड है तो वाई जेड के सामने आप तुरंत रखिए, इसमें कोई देरी नहीं, वाई जेड के सामने वन वन आप पुट करेंगे। इसके बाद लास्ट है आपका X bar Y Z bar, ध्यान दीजिएगा X bar Y Z bar, तो एक्स बार के सामने आप यहां पर देखते चलिए X bar Y Z bar, तो X bar Y Z bar देखिए, X bar Y Z bar, तो यहां पर आप देखेंगे लास्ट वाला जो है वही आपका एक ऐसा पॉइंट है जो एक्स बार वाई जेड को दर्शा रहा है। तो यहां पर आप देखें ये एक्स बार है और ये वाई जेड बार है, तो लास्ट पॉइंट यहां पर आपका वन हो जाएगा। तो बस इतना ही करना है कि जो आपको एक क्वेश्चन दिया गया है उसी को देखकर मिलाना है कि कहां पर दो पॉइंट मिल रहे हैं, जहां पर मिलेंगे वहीं पर आपको वन को रख देना है। जैसे ही आप वन रखेंगे उसके बाद आपको नंबर आप पेयर बनाना है। अब देखिए हमने क्या बताया, पेयर में आपको हमने रूल बताया, हमने यही बताया दोस्त कि जो आपको पेयर बनाना है सबसे लार्ज जितना पॉसिबल हो सके पहले आप बड़ा प्लेयर बनाएंगे, पेयर प्लेयर नहीं दोस्त पेयर बनाएंगे, ओके। तो यहाँ पर हम पेयर इसको अगर हम बनाते हैं, सबसे बड़ा पेयर आपको यही दिख रहा है। सबसे पहले आप इस पेयर को आप बनाएंगे, उसके बाद आप इस पेयर को आप बना सकते हैं, ठीक है। और ये चीज़ हमने आपको बताया था कि एक दूसरे के ऊपर आप पेयर को ओवरलैप कर सकते हैं, ओके। तो यहाँ पर एक पेयर आपका वन ये बन गया, पेयर नंबर वन, और ये पेयर नंबर आपका टू ये बन गया। अब यहाँ पर आपको सिंप्लीफिकेशन इसका सिंपल सा लिख देना है। अब इसको देखिए, अब इस पेयर में आप पेयर नंबर वन अगर आप देखेंगे तो इस साइड से देखना है और ऊपर से देखना है। तो अगर इस साइड से देखेंगे तो इस वन वन में जो कॉमन है वो एक्स बार है, लेकिन जो ये पेयर बना हुआ है क्या इसमें सभी में, क्या सभी में कॉमन है कुछ, मतलब ये यहाँ से लेकर यहाँ तक आपका पेयर बना हुआ है। और का, पेयर का मतलब बनाने का मतलब जो kmap आप लिखते हैं उसमें मेन पॉइंट होता है कॉमन का, तो आपका एक दूसरे में कॉमन होना चाहिए, ठीक है।
लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे तो इसमें सभी में एक दूसरे में कुछ भी आपको कॉमन नहीं मिलेगा। चारों में आप देखिए क्या कोई कॉमन मिल रहा है? नहीं मिलेगा। ठीक है, तो एक्स बार ही केवल केवल आपको इधर मिलने वाला है इस पेयर में, इसलिए यहाँ पर आपको पहला मिला एक्स बार। उसके जस्ट बाद आप देखेंगे पेयर नंबर टू, तो ये आपका पेयर नंबर टू है। तो इस साइड से जब आप देखेंगे तो ये आपका पेयर इन दोनों में आ रहा है। इधर देखेंगे तो क्या एक्स बार और एक्स में कुछ कॉमन है? नहीं, तो इधर से भी आपको कुछ नहीं मिलेगा। इधर से आप देखेंगे तो इसमें वाई जेड है, उसी वाई जेड को आप लिख लेंगे। मेरा कहने का सिंपल सा वे ये है कि ये पेयर आप देखेंगे इस साइड से जब आप देखते हैं तो इस साइड से देखने पर यहाँ एक्स बार है और यहाँ एक्स है, क्या इसमें दोनों में कुछ कॉमन है? नहीं है, तो इधर कुछ नहीं लिखेंगे। जब आप ऊपर से देखेंगे तो ऊपर से यही सामने है, इसमें जो वैल्यू होगी, जैसे कि यहाँ पर इसके सामने वाई जेड है तो वाई जेड आप लिख देंगे। तो इस प्रकार से आपका इसका answer F dash equal to X bar plus Y Z इसका कंप्लीट आंसर आएगा। ठीक है, इसका आंसर कितना आएगा? X bar plus Y Z. Okay, इसका कंप्लीट आंसर आएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है। अगला क्वेश्चन आप देखिए जो कि लास्ट क्वेश्चन है। अगर आपने वीडियो यहां तक देखा तो कमेंट में जय हिंद जरूर लिख के जाइएगा, तभी मुझे पता चलेगा कितने स्टूडेंट हमेशा मतलब अभी तक ये जुड़े हुए थे हमारे साथ। क्वेश्चन आपको एफ इक्वल टू दिया है A bar B plus B C bar plus B bar C bar, ये क्वेश्चन आपको दिया गया है। ओके, इसमें आपको बताना है इसका आपको के मैप के आधार पर इसका सिंप्लीफिकेशन करना है या आपको इसको मिनिमाइज्ड एक्सप्रेशन आपको लिखना है तो कैसे लिखेंगे। तो आपको एफ इक्वल टू ये दिया गया है, आपको नंबर आप पता चल गया कि ए बी बी सी या बी बार सी बार दिया है, इसका मतलब कंफर्म हो गया कि भाई ये आपका ये आपका थ्री वेरिएबल का है। तो थ्री वेरिएबल का है तो नंबर ऑफ ब्लॉक कितने बना देंगे आप, नंबर ऑफ ब्लॉक आप जो बनाएंगे वो नंबर ऑफ ब्लॉक आप एट बना देंगे। ठीक है, और एक आप इस प्रकार से खींच के इस साइड में ए और इस साइड में बी सी आप रख देंगे। तो यहां पर ए रखते हैं तो आपका इधर ए बार और ये आपका बी ए, ठीक है, ये आप इधर ए रखते हैं तो ये आपका ए बार चलता है, इधर आपका ए, मतलब ए बार जो होता है उसे कहते हैं, मतलब ये ए का कंप्लीमेंट होता है। ओके, और इस साइड में आपका बी सी है तो आपका ये बी बार सी बार, यहाँ पर बी बार सी, ये आपका बी सी, ये बी बार बी सी बार। जब आप क्वेश्चन को लगाएंगे तो आपको याद हो जाएगा, उसमें बहुत टफ आपका नहीं है। और हमने मेन पॉइंट ये बता दिया कि जब आप क्वेश्चन इसको लगाते हैं इस प्रकार के, तो इसमें आपको अंदर इस क्वेश्चन के अंदर यहाँ पर zero one two three four five six seven लिखने की कोई जरूरत नहीं है। ठीक है, क्वेश्चन में तब लिखा जाता है जब आपको क्वेश्चन में इस प्रकार से दिया रहेगा जीरो वन टू थ्री फोर, इस प्रकार से क्वेश्चन पे डिपेंड करता है। जब इस प्रकार का क्वेश्चन रहेगा तब आपको वहां पर लिखने की कोई जरूरत नहीं है, तब यही आपका मेन पॉइंट है इसको और इसको और इन सभी को लिखने की। ठीक है, अब देखिए यहां पर आपको पहले दिया है ए बार बी। अब देखिए आपको पेयर बनाना है तो उसके लिए पहले वन को पुट करना होता है, तो ए बार बी आपको लिखना है। तो ए बार बी कैसे लिखेंगे इसको समझिए। ए बार कहाँ है पहले ये देखिए, ए बार आपका यहाँ है और बी कहाँ है। तो इस साइड से अगर आप चलते हैं जहां फिर आपको देखिए ए बार आपका ये हो गया। फिर आप देखिए ऊपर आपको कहां पर बी मिल रहा है, ऊपर आप देखिए बी कहीं पर मिल रहा है, हाँ मिल गया आपको, यहां पर भी बी मिल गया है और यहां पर भी बी मिल गया, तो ए बार आपका हो गया। तो इस पॉइंट पर यहां पर भी मिल रहा है और यहां पर भी मिल रहा है, तो यहां पर वन रखेंगे और यहां पर वन रखेंगे। बस यही आपको ध्यान देना है कि ए बार ये हो गया और बी आपको जो आप बी देखते हैं आप ऊपर देखिए, चूंकि बी सी आपका ऊपर ही होगा तो आप बी ऊपर देखेंगे तो जहां भी आपको बी मिलेगा वहीं पर आपको रुकना है। तो बी आपको कहां मिला, ये मिला और इसमें मिला, तो ये आपका दोनों पॉइंट पर मिले और दोनों पर हमने वन रख दिया। इसके बाद आपका है दोस्त यहां पर इसका काम खत्म। अब लिखना है प्लस बी सी बार है, तो बी सी बार कहां से मिले, अब पकड़िए बी को और फिर सी बार को, तो बी सी बार आप देखिए यहां पर क्या, चूंकि ए तो आपका ए जो ए है वो नीचे है, तो बी तो नीचे बी और सी है नहीं, तो आप बी सी कहाँ देखेंगे, आप ऊपर वाली लाइन में देखेंगे। तो यहाँ पर बी सी बार देखना है, तो यहाँ पर भी आपका नहीं है बी सी बार, ये भी बी बार सी है, ये नहीं है बी सी बार, ये भी नहीं है, ये आपका है बी सी बार। तो यहीं पर आपको वन को पुट करना है। तो सिंपल सा आप देखेंगे यहाँ पर बी सी बार में इस साइड में आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको इसके सामने जो भी वैल्यू होगी वहां पर आपको पुट करना है। अगर यहाँ पर वन ना होता, एक बात कहें जैसे कि यहां पर ए बी ए बार बी था, तो आपने यहां पर दोनों में बी बी था, तो इसलिए आपने वन ऑलरेडी इसकी वैल्यू से रख दिया आपने। लेकिन अगर मान लीजिए एक कंडीशन होता कि यहां पर ना होता, तब भी आपका ये बी सी बार के कारण, बी सी बार के कारण दोनों में आप इसी के कारण वन को पुट करते, तो यहां पर दोनों में क्या हो गया, वन वन इसके कारण पुटअप हो गया। ठीक है, तो सिंपल सा ये चीज आपने समझा। लास्ट आपका बचा दोस्त बी बार सी, तो आप देखिए बी बार सी कहां है, तो बी सी देखना है, ये है आपका बी बार सी, तो इसके सामने आप पुट कर देंगे तो आपका वन तो यहां ऑलरेडी है, यहां पर एक वन रख देंगे इसके जस्ट सामने। तो इस प्रकार से आपने ये जो आपको एफ इक्वल टू वैल्यू दी गई थी उसकी वैल्यू इसने के मैप में आपने पुटअप कर दिया। अब आपको सिंप्लीफिकेशन का मतलब इसको बनाना है पेयर। अब आप ध्यान से अगर चीजों को देखेंगे तो अगर आप ऐसे आप पेयर बना देते हैं या आप ऐसे पेयर बना देते हैं तो आपके नंबर ऑफ पेयर जो होंगे पेयर बड़ा नहीं बनेगा। और हमने आपसे पहले ही क्वेश्चन से कहा है कि आपको कोशिश क्या करना है कि नंबर आप जो आपका पेयर हो, मतलब पेयर बहुत आपका लार्ज कोशिश करें। अगर आपके वन वन है तो कोशिश करें कैसे भी आपको पेयर आपको बड़ा बनाना है। और हमने रूल में आपको बताया था कि आप लेफ्ट से या राइट से आप पेयर बना सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत आपको नहीं होगी। तो आप जैसे कि इस साइड में आप देख रहे हैं ये वन वन है, ये आपका वन वन है, तो एक पेयर आप इसको बना सकते हैं। ठीक है, ये आपका एक पेयर बन गया। अब पेयर बनने के बाद आपको सिंपल सा ये होता है आपका एक पेयर बन गया, ये आपका पेयर बन गया। अब आप इस साइड से देखिए इसमें क्या कॉमन हो रहा है और ऊपर से देखिए दोनों में क्या कॉमन हो रहा है। तो इस साइड से अगर आप देखते हैं दोस्त तो यहां पर इस साइड से इस दोनों में कुछ भी आपको कॉमन नहीं मिल रहा। आप ध्यान से इस चीज को देखिए, यहां पर ए बार है और यहां ए है, तो क्या इसमें कुछ कॉमन है? नहीं कॉमन है। और अगर आप ऊपर से देखते हैं, इस साइड से आप देखते हैं एक मिनट, तो आपका यहाँ पर जो बी बार सी बार है और ये आपका क्या है बी सी बार, तो इसमें दोनों में आपका जो कॉमन बना, ये क्या कॉमन इसमें बना, इसमें दोनों में देखिए कॉमन क्या है, सी बार कॉमन है। तो आपको जो यहाँ इस पेयर से और इस पेयर से जो इसमें वैल्यू जो आपको मिली वो इससे आपको ओनली सी बार मिली। क्या मिली आपको, सी बार। तो इस पेयर का आपको जो ओनली प्राप्त हुआ वो ओनली आपको सी बार प्राप्त हुआ, तो आप यहाँ पर सी बार आपको प्राप्त हुआ। अब क्वेश्चन ये है कि ए बार बी किसका है, तो आपको हमने क्या बताया, अगर आपने ध्यान दिया होगा तो एक पेयर आपका ये भी तो बन रहा है दोस्त, चूंकि आपको हमने ये बताया यहाँ पर आप ओवरलैप करा सकते हैं, तो ये आपका एक पेयर बन गया, एक पेयर ये आपका बन गया। अब लास्ट आपका इसका आप पेयर बना सकते हैं, ओवरलैप आप कर सकते हैं, तो एक पेयर आपका ये बन जाता है। जब इस साइड से आप देखेंगे तो इसमें क्या कॉमन बन रहा है, इसमें आपका ए बार कॉमन बन रहा है और ऊपर से कॉमन इसमें दोनों में देखेंगे तो बी कॉमन बन रहा है, बी सी और बी सी बार में बी कॉमन बन रहा है। तो इस साइड से इसमें दोनों इस पेयर बनने में देखिए अभी हमने इसको गोला नहीं किया, लेकिन मैं यहां पर जो दर्शा रहा हूं ये जो बन रहा है, ये दोनों वन वन जो बन रहा है एक पेयर बना, इस साइड से ए बार मिलेगा और ऊपर से आपको बी सी और बी सी बार से बी मिलेगा, दोनों में क्या कॉमन है, बी, तो ए बार बी आपको मिला। तो इस प्रकार आपका इसका आंसर हुआ, सिंप्लीफाइड एक्सप्रेशन जो हुआ वो C bar plus A bar B हुआ। इस क्वेश्चन का जो आंसर हुआ वो आपका कंप्लीट आंसर हुआ C bar plus A bar B. तो क्वेश्चन आप देख लीजिए, आशा करता हूं ये वीडियो आपने यहां तक देखा तो कमेंट में जय हिंद लिखें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो शेयर जरूर करिएगा, जिससे बहुत से स्टूडेंट को kmap में दिक्कत होती है। बस यही आपसे इच्छा रहेगी कि आप इस वीडियो को शेयर करेंगे और शेयर करते हैं तो बहुत से स्टूडेंट की हेल्प होगी। धन्यवाद।